सारी दुनिया को सारे फुटबल फैन्स को अब 19 जैन्वरी का ही ख्याल है कि क्या अलनसर और अलहिलार की कम्बाइंड 11 में रोनालडो खेलेंगे एंड क्या दूसरी तरफ से मैसी PSG के लिए स्टार्ट करेंगे अगर आप चैनल पर पहली बारी आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बोलना एंड वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत बोलना 19 जैन्वरी को हम सबको पता है कि अलहिलार और अलनसर का PSG का गेंस्ट मैंच है बट PSG की फॉर्म इतनी अच्छी चल नीरी हम सबको पता है अभी अभी लीग वन में रेंज ने उनको हराया है एंड उस PSG को हराया है जिसमें मैसी भी थे नेमार भी थे एंड सब्सिट्यूशन के रोल में अभापे भी आ चुके थे एक टाइम पर स्टेल रेंज से वहार गये एंड न्यूज की अगर मैं मानूँ तो न्यूज में ये साबित हो गया है एंड काफी लोग ये धवा कर रहे हैं इंक्लूडिंग ली इक्विप जो की नंबर वन न्यूज अजेंसी है हम सबको पता है फ्रांस की के क्रिश्चानो रोनाल्डो को आम बैंड दे दिया गया है अल नसर का एंड वह नंबर सेवन की जर्सी बैंड के कैप्टन बनेंगे अल नसर और अल हिलाल की कंबाइंड 11 का तो येस वी विल सी क्रिस्चानो रोनाल्डो एज अ कैप्टन जिसका मतलब ही है के क्रिस्चानो रोनाल्डो स्टार्टिंग 11 में भी होंगे बट दूसरी तरफ अगर मैं लाइनल मैसी की बात करूं एंड के लिए एक सिर्फ एक्जिबिशन मैच ही है है यह अल हिलार और अल नसर के लिए भी बट पीएज जी के हो हम सब को पता है कितनी अभी इंपॉर्टन मैच खेलने आगे जाते होए चैंपिन्स लीग के एंड लीग बन के तो उसको देखते होए आई तिंग रैमोस जरूर स बट अभी इस पर कोई क्लारीटी नहीं है एंड हो सकता है हमारे को के अल नसर हो सकता है हरा दे पीएज जी को क्योंकि पीएज जी जिस फॉर्म में चल रही है I don't be surprised I am not going to be surprised अगर अल नसर ने हरा दिया तो बट लेट सी के लोग सिरफ इसको एक्जिबिशन मैच की तरह ही